अब बात हरियाणा के पहलवानों के धरने की करेंगे, जो कि दिल्ली के जंतर-मंतर पर लगातार जारी है। पहलवानों के धरने का आज ग्यारहवां दिन हो चुका है और धरने पर बैठे पहलवानों ने पुलिस सुरक्षा भी लौटा दी है। बता दें आपको, bajrang punia ने छात्रों से साथ मांगा और अब दिल्ली यूनिवर्सिटी से आज एक मार्च निकाला जाएगा। दिल्ली यूनिवर्सिटी से ये मार्च निकाला जाएगा। जानकारी आपको दे दें, दिल्ली के जंतर-मंतर पर पहलवानों का धरना अभी भी जारी है। ग्यारह दिन बीत चुके हैं, बावजूद इसके पहलवान जो हैं यहां से हटने के लिए तैयार नहीं हैं। आज ग्यारहवां दिन हो चुका है पहलवानों के धरने का और इस बीच पहलवानों ने पुलिस सुरक्षा भी लौटा दी है। bajrang punia ने छात्रों से साथ मांगा है तो दिल्ली यूनिवर्सिटी से आज एक मार्च निकाली जाएगी। लगातार पहलवान कह रहे हैं कि जितने युवा, जितने खिलाड़ी इस धरने में उनका सहयोग करेंगे, साथ देंगे, उतना आसान उनके लिए न्याय पाना होगा। तो न्याय की ये लड़ाई है जिसके लिए ये पहलवान धरने पर बैठे हुए हैं और लगातार इनका जो प्रदर्शन है वो जारी है। इस बीच हमने देखा किस तरह से धरना स्थल पर ही इन पहलवानों ने ट्रेनिंग शुरू कर दी थी। मकसद ये था कि इन पहलवानों का जो कीमती समय है, जो ट्रेनिंग का बहुमूल्य समय है, वो खराब ना जाए। इसके लिए धरने स्थल पर ही ये पहलवान ट्रेनिंग करते भी नजर आए थे, क्योंकि एक खिलाड़ी के लिए उसकी ट्रेनिंग बहुत ज्यादा जरूरी होती है। अगर ट्रेनिंग छूट जाए तो ये खिलाड़ी के लिए काफी नुकसानदेह रहता है। और ऐसे में ये तमाम खिलाड़ियों ने साफ कहा हुआ है, इन पहलवानों की ओर से ये साफ कह दिया गया है कि जब तक न्याय नहीं मिल जाता वो अपना धरना जो है इसी तरह से जारी रखेंगे। आज ग्यारह दिन हो चुके हैं पहलवानों के धरने को। इस बीच जो विपक्ष है वो भी लगातार पहलवानों के समर्थन में उतर रहा है, अपनी बात रख रहा है। कांग्रेस की तरफ से ये कहा गया था कि जिन पहलवानों को, जिन खिलाड़ियों को ट्रेनिंग सेंटर में होना चाहिए, ट्रेनिंग करनी चाहिए, वो आज इस तरह से धरना देने को मजबूर हो रहे हैं। ये बेहद शर्मनाक बात है। इधर किसान नेता राकेश टिकैत भी पहुंचे थे धरना स्थल पर और पहलवानों का साथ देते हुए वो नजर आए थे। तो अलग अलग जगह से जो समर्थन है किसान, माफ कीजिएगा, पहलवानों को वो मिलता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि पहले पहलवानों ने साफ इनकार कर दिया था कि उन्हें इसको राजनीतिक मुद्दा नहीं बनाना, विपक्ष का किसी तरह का समर्थन नहीं चाहिए, लेकिन अब ये खुलकर जो है पहलवान भी समर्थन लेते हुए नजर आ रहे हैं। खुद कांग्रेस के तमाम बड़े नेता भी यहां पर पहुंचे थे, इनको सहयोग करते नजर आए थे। मेरे सहयोगी अरुण मेरे साथ जुड़ गए हैं। अरुण, क्या जानकारी, आप धरना स्थल पर मौजूद हैं?
जी मैं बिल्कुल बता दूं, मैं धरना
से ये कहा था कि आप पहलवानों का साथ दें और उनकी तरफ से जो है एक मार्च निकाला जाए। आप मेरे पीछे भी देख सकते हैं किस तरीके की व्यवस्था है, पुलिस प्रशासन यहाँ पर पहुंच चुका है और यहाँ पर इस एरिया में धारा एक सौ चौवालीस
और यहाँ पर इस एरिया में धारा एक सौ चौवालीस जो है वो लागू कर दी गई है और जो भी स्टूडेंट यहाँ मार्च में शामिल होने आए उनको यही कहा जाता कहा जा रहा है पुलिस की तरफ से कि आप यहाँ से हट जाइए, यहाँ पर धारा एक सौ चौवालीस है तो आप यहाँ पर इकट्ठा नहीं हो सकते, आप यहाँ से चले जाइए यहाँ से।
हम्म हटाया जा रहा है वहां से। इस बीच पहलवानों का क्या कुछ कहना है? देखिए तस्वीरें ये भी सामने आई थी, बात ये भी सामने आई थी अरुण की पहलवानों ने जो उनको सुरक्षा मिली हुई थी पुलिस की उसको भी लौटा दिया है।
जी
प्रशासन की तरफ से जो है हाईकोर्ट।
पुलिस प्रशासन की तरफ से जो है हाईकोर्ट के आदेश के बाद जो पुलिस द्वारा जो खिलाड़ी को सुरक्षा मुहैया करवाई गई थी, सबको एक एक जो है पुलिसकर्मी दिया गया था जिनकी बारह घंटे की ड्यूटी उनके साथ तैनात की गई थी। मगर बीच में bajrang punia का ये बयान आता है कि हमें जो पुलिस सिक्योरिटी जो प्रशासन की तरफ से मुहैया कराई जा रही है हम उसे नहीं लेना चाहते, उन्हें वापस लीजिए क्योंकि हम जंतर-मंतर पर बैठे हुए हैं धरना पर। अगर हम जंतर-मंतर पे सुरक्षित थे तो हम कहीं भी सुरक्षित थे। यहाँ पर लोग देश के जो लोग हैं हमारे समर्थन में आ रहे हैं या जा रहे हैं, हमें किसी से कोई ऐसी बात नहीं है जो हमें किसी से असुरक्षित महसूस करें, तो इसलिए जो है सुरक्षा वो हटा दी जाए।
हम्म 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 तो आप कह रहे हैं मार्च नहीं निकालने दिया जा रहा, तो आगे क्या इनकी तैयारी रहेगी इसको लेकर? क्या ये मार्च निकाला जाएगा या नहीं?
जी
और छात्रों का क्या समर्थन मिलता हुआ नजर आ रहा है पहलवानों को, क्योंकि इस समर्थन की मांग भी की गई थी पहलवानों की तरफ से, bajrang punia की तरफ से।
जी बिल्कुल, मैंने बताया आपको bajrang punia की तरफ से ये ट्वीट किया गया था और जो बारह बजे का समय था ये मार्च का रखा गया था। यहीं पे आर्ट फैकल्टी के जो गेट नंबर चार है यहीं पर सबको आमंत्रित किया गया था और कुछ जो छात्र है वो यहाँ पर पहुंचे भी हैं, आए भी हैं, मगर जो पुलिस द्वारा आपको बता दूं मैं धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई तो सबको हटाया जा रहा है। तो अगर मैं पहलवानों की बात करूं, bajrang punia की बात करूं, उन्होंने कहा था कि मैं खुद इसको जो है हैंडल करूंगा और मैं खुद सामने, मतलब जो गेस्ट थे इस मार्च के वो bajrang punia ही थे, वो भी अभी तक नजर नहीं आए हमें, हमने अभी तक उनको अभी यहाँ पर देखा नहीं है। जो इक्का दुक्का जो स्टूडेंट्स आ रहे थे, थोड़ी भीड़ जमा हो रही थी, उसको भी पुलिस ने हटा दिया। बाकी आप विजुअल में हमारे जो Haryana News के दर्शक है वो।
हम्म चलिए ठीक है अरुण, शुक्रिया आपका जानकारी देने के लिए। तो देखिए फिलहाल वहां पर पुलिस जो है, पुलिस फोर्स मौजूद है और कड़ी सुरक्षा वहां पर रखी गई हुई है, किसी भी तरह की मार्च ना निकाली जाए इसका भी ध्यान रखा जा रहा है।